Hello friends, welcome to our YouTube channel. Today we are going to discuss class 6 civics chapter number 8 rural livelihood. Rural means जो लोग विलेज में रहते हैं उन लोगों का कैसा काम करते हैं और उनका कैसे गुजारा चलता है उसके बारे में देखेंगे, कैसे वो क्या क्या काम करते हैं, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट लोग अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट वर्क करते हैं, तो वो उनका जो वर्क है क्या उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, कैसे उनकी लाइफ को इफ़ेक्ट करता है, और जो इसी चैप्टर में हम उसके बारे में ही पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा विलेजेस में लोग रह रहे हैं, तो विलेज की लाइफ जाननी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसे ये आप पिक्चर देख रहे हो ना, एक ड्राइंग बनाई हुई है, इसमें दिखाया गया है कि भाई क्या क्या काम किए जाते हैं विलेजेस में, एक पिक्चर के थ्रू दिखाया गया है। ये देखो ये खेती की की जा रही है, और ये देखो ऐसे भी ये काम करते हैं, जैसे ये फूल तोड़ने का काम कर रही है, किराने के शॉप भी होते हैं, ये देखो अलग अलग उसमें काम होते हैं, कोई मेसन का काम करता है, है ना। ये देखो डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं अलग अलग इलाकों में, अलग अलग रीजन में। तो अब हम पढ़ने वाले हैं कालापट्टू विलेज। कालापट्टू विलेज ये एक विलेज है जो कि तमिलनाडु है ना, तमिलनाडु ये जो सी कोस्ट है, जैसे ये देखो ये है हमारा, यहाँ पे हमारे ये जो साउथ वाला इलाका यहाँ पे हमारा सी है और यहाँ पे हमारा तमिलनाडु है, यानी कि ये जो तमिलनाडु है ये सी कोस्ट एरिया है। यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के लोग भी बहुत अलग अलग तरीके के काम करते हैं। जैसे जो विलेजेस हैं नॉन फार्मिंग वर्क भी होते हैं, यानी कि जो फा, फार्मिंग के बिना भी और सारे काम होते हैं उनमें से काम करते हैं। जैसे कि कोई तो बास्केट बनाता है, कोई यूटेंसिल यूटेंसिल बर्तन हो गए, पॉट्स बनाता है, कोई ब्रिक्स बनाता है, कोई बुलक कार्ड्स वगैरह का काम करता है। और there are the people who provide a service. बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो ब्लैक स्मिथ यानी कि लोहार का काम, कोई नर्सिस का काम, कोई टीचर का काम, कोई वॉशरमैन धोबी का काम, कोई वीवर, कोई बार्बर, कोई साइकिल रिपेयर मशीन, और अलग अलग तरह के मतलब काम किए जाते हैं। तो यहाँ पे विलेजेस में यानी कि कालापट्टू विलेज में शॉपकीपर्स भी हैं और ट्रेडर्स भी हैं। तो जो मेन स्ट्रीट है यहाँ की, यहाँ ये जो मेन स्ट्रीट है वो बाज़ार की तरह ही लगती है और मॉर्निंग बाज़ार की तरह ही लगती है। And you will find a variety of a small shop. तो आपको अलग अलग तरह की शॉप्स मिल जाएंगी, जैसे कि टी शॉप्स मिल जाएंगी, ग्रॉसरी शॉप्स, ग्रॉसरी शॉप्स जिसको हम करियाने की शॉप मिलते हैं, जिसके में हमारा डेली यूज़ का सारा सामान मिलता है, वो मिल जाएंगे आपको। बार्बर, नाई की shop, cloth shop, tailor shop और fertiliser and seed shops. Fertiliser जो खेतों में पाने के डालने के लिए जो दवाइयाँ होती हैं और ये फर्टिलाइज़र खाद वगैरह होती है, वो सब कुछ उसकी भी शॉप्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो कालापट्टू विलेज में there are four tea spoon tea shops which sell tiffin. तो बहुत सी टी टी शॉप्स भी हैं, चाय की दुकानें भी हैं और वो टिफ़िन भी मतलब ऐसी हैं जिसमें वो इडली दोसाई, उपमा सुबह में होता है उनके खाने में एंड स्नैक्स और स्नैक्स में वडई वडई, बोंदा एंड मैसूर पैक वो इवनिंग को बेचती हैं। तो and near the tea shops in a corner lives a blacksmith तो जो टी शॉप्स हैं उसके साथ ही ब्लैक स्मिथ की जो फैमिली है वो भी वर्क करते हैं, है ना। Whose home serves as their a workshop. Next to their a home is a cycle. उसके बाद ए साइकिल हायर है एंड रिपेयर शॉप है जहाँ पे आप साइकिल हायर कर सकते हो, है ना। Two families earn a living by a washing clothes. बहुत से लोग ऐसे, दो फैमिली ऐसे भी हैं जो वॉशिंग यानी कि उनका काम क्या है, कपड़े धोना उनका काम है, उससे वो अपना गुजारा करती हैं। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो नियर बाय जो शहर है नज़दीक उसमें काम ढूंढ ढूँढने के लिए, करने के लिए जाते हैं, जैसे कि वो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं और लोड वगैरह भी, जैसे कुली वगैरह का भी वो काम करते हैं। द विलेज, ये जो विलेज है कालापट्टू विलेज है, ये लो हिल के साथ घिरा हुआ है। पैडी पैडी जिसमें राइस की जो फसल होती है, क्रॉप होती है, राइस की खेती की जाती है यहाँ पे और इरिगे इरिगेटेड लैंड होती है। और most of the family earn a living through agriculture. बहुत सारे जो लोग हैं वो अपना जो गुजारा है वो एग्रीकल्चर से ही करते हैं। तो बहुत से कोकोनट यहाँ पे कोकोनट भी उगाया जाता है, cotton, sugar cane and plantain are the grown and there are a mango orchard. Mango के ऑर्चर्ड भी आपको मिल जाएँगे, मैंगो के यानी कि आम के बाग भी मिल जाएँगे। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो कालापट्टू विलेज में रहते हैं, उनके बारे में डिफरेंट डिफरेंट जो लोग हैं उनकी लाइफ के बारे में हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे तुलसी के बारे में। तुलसी कौन है? ये उन ये बोलती है all of us here work on a Ramalingam's land. वो बोलते हैं, तुलसी बोलती है कि वो रामालिंगम की जो उसके लैंड पे, उसके खेतों में वो काम करते हैं और जो रामालिंगम है, लिंगम है, उसके पास बीस एकड़ ज़मीन है जहाँ पे वो राइस उगाता है। काला पट्टू के विलेज में वो राइस लगाते हैं। Even before I was married, जब मैं शादी से पहले भी यहाँ पे मैं पैडी लगाने में काम करती थी और मेरे पेरेंट्स के विलेज में, और मैं काम करती हूँ यहाँ से साढ़े आठ से लेकर सुबह साढ़े आठ से लेकर साढ़े चार बजे तक वो काम करती हैं। Okay, and a Karuthamma and Ramalingam's wife supervisors, जो उसकी करुथम्मा है, जो रामालिंगम लिंगम है, उसकी जो वाइफ है वो हमें सभी को सुपरवाइज करते हैं कि हम सभी काम सही तरीके से कर रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पे क्या है जी, बहुत समय ऐसा भी होता है कि In the year that I find a regular work, के हमें रेगुलर वर्क मिलता रहता है कि साल में हमें काम मिलता रहता है। But now I am a transpla I am a transplanting the paddy, तो ट्रांसप्लेट कर रहे हैं ये पैडी को। And when the plants have grown in a bit Ramalingam will call us. तो देखो पहले पैडी कैसा है, क्या पहले तो उसका बीज लगा दिया जाता है, जब छोटे छोटे उसको उग जाते हैं, ग्रो हो जाती है, तो उसके बाद रामालिंगम बुलाते हैं, तो फिर उसको दोबारा से उसकी वीडिंग के लिए और उसको वीडिंग के लिए यानी कि अगर जो नेचुरल जो वेजिटेशन हो जाती है जिसकी ज़रूरत नहीं होती है ना, अपने आप उग जाते हैं बहुत से पौधे, उसको निकालने के लिए और हार्वेस्टिंग के समय भी इनको बुलाया जाता है। और व्हेन आई वॉज़ यंग, जब मैं यंग थी, तुलसी बोलती है जब मैं जवान थी तो मैं बहुत वर्क कर ली थी, तो मेरे को कोई डिफ़िकल्टी नहीं होती थी। अब मैं थोड़ी बूढ़ी हो गई हूँ तो मेरे को इतना बैंड करके इतने इतने घंटे बैंड करना और जी पानी में रहना बहुत पेनफुल हो जाता है। रंग रामालिंगम है जो, रामालिंगम है वो चालीस परसेंट वो सॉरी चालीस रुपए देता है वो एक दिन के काम के। This is a little less than a what labour get in my home village. ये चाहे कम है, ये चाहे कम है जो और विलेज के लोगों को दिया जाता है, मगर फिर भी हम यहाँ पे आते हैं। क्यों? क्योंकि I can depend on him, क्योंकि हम डिपेंड हैं इसी के ऊपर, क्योंकि ये जब भी हम ये हमें ही कॉल करता है आ, काम करने के लिए। और बाकी जो दूसरे हैं ना, वो he does not go a looking for cheaper labour from the villages, वो और भी ज़्यादा चीपर यानी कि सस्ता काम के लिए जो और के विलेजेस हैं वहाँ से लेबर लेके आते हैं, मगर जो रामालिंगम है वो सिर्फ हमसे ही काम करवाता है, तो हमारा काम चलता रहता है। मेरे जो हस्बैंड हैं, और तुलसी बोलती हैं जो मेरे हस्बैंड हैं रमन, वो भी एज अ लेबरर काम करते हैं और हमारे पास कोई अपनी ज़मीन नहीं है, तो इस समय भी वो क्या करते हैं, वो जो खेती है, खेती में फसलों पे स्प्रे वगैरह और पेस्ट स्प्रे करते हैं, जो पेस्टिसाइड्स की होती है उसको उसको स्प्रे करनी पड़ती है। जब कोई भी काम नहीं होता ना तो फार्मर, जब कोई भी काम नहीं होता, the farm he find work outside, तो उनको बाहर भी जाना पड़ता है काम करने के लिए, या तो वो loading sand from the river और a stone from the quarry nearby, यानी कि वो उसको सैंड वगैरह लोड करते हैं, इस टाइप के वो काम करते हैं, है ना। This is send by the truck, जो जो लोड है वो ट्रक वगैरह से लोड किया जाता होगा टाउन से, तो फिर ये घर बनाने के लिए गांव में आता होगा, तो वो लो अनलोड और अनलोड करने के लिए वो काम कर लेती हैं उसके हस्बैंड तुलसी के। Apart from a working on the land I do all the task at home, तो ये लैंड पे भी वो तुलसी काम करती है और घर पे भी उसको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। तो मैं खाना बनाती हूँ अपनी फैमिली के लिए, घर की साफ़ सफाई करती हूँ, कपड़े धोती हूँ, और I go with other women, और वुमेन के साथ भी जाती हूँ फॉरेस्ट में से वुड वुड इकट्ठी करने, फायर वुड यानी कि जलाने के लिए लकड़ी इकट्ठी करने के लिए मैं जंगलों में भी मेरे को जाना पड़ता है। अबाउट वन किलोमीटर अवे, तो एक किलोमीटर दूर, वी हैव अ विलेज, तो हमारा जो हमारे विलेज का जो बोरवेल है वहाँ से हम हमें पानी भी लेने जाना पड़ता है। तो कभी-कभी जो मेरे हस्बैंड है वो भी हेल्प कर देते हैं गेटिंग मटीरियल, वो जो जो मटेरियल लेके आना होता है ग्रोसरी का हमारे घर के लिए, वो लेके आने में मेरे हस्बैंड हमारी हेल्प करते हैं। जो आवर स्कूल गोइंग डॉटर्स, जो हमारे स्कूल जाने वाली बच्चियाँ हैं, बस उन्हीं की लाइफ में जॉय है। ओके, लास्ट ईयर क्या हुआ, हम में से एक बीमार हो गई थी और क्या जी had to be taken to the hospital, तो उसके आ, क्या करना पड़ा, तो वो उनको हॉस्पिटल में लेके जाना पड़ा उस बच्ची को, है ना। तो हमको अपनी जो काऊ थी वो सेल करनी पड़ी, उसको बेचना पड़ा। क्यों? क्योंकि हमने जो पैसे थे वो उधार लिए थे पैसे रामालिंगम से, उसको वापिस करना था। वो पैसे हमने इसीलिए लिए थे क्योंकि उस बच्ची के ट्रीटमेंट के लिए हमें पैसे चाहिए थे, इसीलिए, ठीक है। ये कहानी है तुलसी की, है ना। तो ये देखो क्या बताया गया है, ये देखो ये चक्कर बताया गया है। देखो ये जनवरी में तो उनको जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, ये यहाँ पे इनको कोई काम नहीं होता। तो ये प्रिपेयरिंग सैम्पलिंग होती है इसमें, और ये देखो ट्रांसप्लेटिंग, ये वीडिंग का, ये देखो ये इस ये जो ये वाली हैं यहाँ पे तो काम होता है, यानी कि इनको इतने एक दो तीन चार पाँच पाँच चार पाँच महीने उनको फ्री भी रहना पड़ता है, है ना, जो खेतों में काम करते हैं। ऐसा नहीं भी उनको भी सारा साल ही काम मिलेगा, ये कुछ बताया गया है इसमें। तो या जैसे कि आपने तुलसी की स्टोरी पढ़ी है, ये एक पुअर फैमिली है रूरल एरिया में, जिसमें वो बहुत ज़्यादा समय कलेक्ट अपना जो बहुत सारा समय है वो वुड कलेक्ट करने में, पानी लेके आने में, और अपने जो जानवर हैं कैटल्स हैं उनको चरवाने में भी वो व्यतीत कर देते हैं, ठीक है। Even though they do not earn any money from this activities, चाहे इन इन एक्टिविटी से इनको कोई भी पैसा नहीं मिलता, ठीक है, जो ये अपने घर के जो काम कर रहे हैं। द मगर ये जो इनकी फैमिली है इनको बहुत सारा जो समय है time spend doing this as they are not able to supervise on the little money they earn. तो क्या है जी, the family needs to spend time, तो उनका जो बहुत समय इस पे स्पेंड करना पड़ता है, ये जो सारे काम हैं, और इनको कोई भी ये काम करने के लिए कोई सुपरवाइज नहीं कर रहा होता। Nearly two fifth of all the, यानी कि पाँच में से हर एक दो ऐसे ही रूरल फैमिली, रूरल एरिया में ऐसी फैमिलीज हैं जो agriculture as a agriculture labourer work करते हैं। Okay, there are some who have a small plots, और कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास थोड़ी ज़मीन है, प्लॉट है, और कुछ ऐसे भी हैं जो तुलसी तुलसी जैसे इनके जिनके पास बिल्कुल भी लैंड नहीं है। और मगर ऐसे भी हैं not being able to earn money throughout the year, ऐसे कि ऐसा नहीं भी उनको थ्रू आउट ईयर भी सब काम ही मिलता रहेगा। Force people in a many rural area, जब इनको काम नहीं मिलता तो इनको और जगह भी दूर दूर तक जाना पड़ता है काम की तलाश में, और वो ट्रैवल करते हैं, माइग्रेट करते हैं, क्योंकि उनको एक पर्टिकुलर सीज़न होता है, उसमें जब वो फ्री होते हैं तो और जगह भी वो काम करने के लिए उन्हें जाना पड़ता है। रूरल एरिया में ये ऐसा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ऐसी है शेखर। शेखर की स्टोरी सुनते हैं, ये भी तुलसी की स्टोरी सुन ली, ये देखो ये स्टोरी है, ये एक ऐसे ऐसे एक इंसान की या ऐसे एक फैमिली की जिसके पास लैंड नहीं है तो उसकी लाइफ ऐसी होती है, है ना, विलेज में। तो शेखर देखते हैं, शेखर बोलता है we have to carry this paddy, ये जो पैडी है, जो चावल तैयार हो गए हैं, तो ये पैडी टू our house, ये हम इसको घर पे लेके जाएंगे। जो my family has just finish, जो मेरी फैमिली है इसने फिनिश कर दिया है हार्वेस्टिंग आवर फील्ड, हम यानी कि हार्वेस्टिंग का सारा फील्ड हमने का हार्वेस्टिंग का, कटाई का, फसलों की कटाई का जो सारा काम हमारा खेतों का कंप्लीट हो गया है। अब I do not own much land, हमारे पास इतनी ज़्यादा लैंड नहीं है, हमारे पास सिर्फ दो एकड़ ज़मीन है, टू एकड़ ज़मीन है उनके पास, मगर फिर भी वो अपने इसमें अपना काम खुद करते हैं और बहुत समय हार्वेस्ट के समय पे उनको थोड़ी सी हेल्प होती है, जैसे स्मॉल फार्मर्स को होती है, और वो मतलब उनको फील्ड में लगा लेते हैं काम करने के लिए। The trader gave me seeds and fertilizer as a loan, जो ट्रेडर्स होते हैं, व्यापारी होते हैं, वो हमें सीड्स देते हैं, बीज देते हैं और फर्टिलाइज़र देते हैं एज अ लोन। और टू पे बैक, उनको पे करने के लिए हमें क्या जी, उस लोन को पे करने के लिए हमें उनको पैडी ही देनी पड़ती है। पैडी यानी कि ये जो हमने उगाया है, फसल उगाई है, उसको देनी ही पड़ती है और लो रेट पे देनी पड़ती है। Okay, than what I would get in the market, जो मार्केट में से मिलनी होती है उससे वो लो प्राइस देता है वो ट्रेडर जिससे हमने लोन लिया था। He had send his agent, वो अपना एजेंट को भेजता है ये रिमाइंड करवाने के लिए फार्मर को कि भाई मेरा जो लोन है वो जो ये जो फसल है इसको बेचकर मेरे को पैसे अपने दे देना, ठीक है। I will probably get six bags, तो ये उसको ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि वो उनको ये इसके लगभग जो सिक्सटी बैग्स के बोरियां बोलेंगे ना हम पंजाबी में, तो ये पंजाबी में बोरियां बोरियां होती हैं, सिक्सटी बोरियां उनको मिल जाएंगी जी पैडी के लिए, है ना। तो some of this I will shall a settle the loan, तो बहुत सी कई बोरियां तो वो क्या करेंगे बैग्स को लोन चुकता करने के लिए मतलब ये काम आ जाएंगी। तो बहुत से वो अपने घर के लिए यू, क्योंकि घर में भी खाना खाने के लिए भी तो कुछ चाहिए, तो उसके लिए रख लेंगे। But whatever I have will last, तो जो एट मंथ है ना, वो एट मंथ उनके लिए भी है है मेरे लिए। So I need to earn some money, तो मेरे को कुछ भी पैसे भी अर्न करने हैं। तो जो ये अब ये तीन चार महीने का ही काम होता है, तो मैं जो रामालिंगम है ना उनकी राइस मिल में वर्क करता हूँ। तो हेयर आई हेल्प हिम, तो मैं उनकी उसकी हेल्प करता हूँ। जो पैडी होती है अलग अलग फार्मर से, जो नेबर के विलेज से, वहाँ से कलेक्ट करने में उसकी रामालिंगम की हेल्प करता हूँ। Okay, we also have a hybrid cow, जो हमें हमारे पास ना बढ़िया नस्ल की काउ भी है, जहाँ से वहाँ से हम उसका जो मिल्क है उसको बेचते हैं लोकल मिल्क कॉरपोरेशन में, और इस वे से भी हमें एक्स्ट्रा मनी मिल जाती है जो हमारी एवरीडे नीड्स को फुलफिल करती है। ऑन बीइंग इन डेट, तो ऑन बीइंग इन डेट का जो वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो रही है तो इसके टू पार्ट्स बना दें, तो क्योंकि छोटी वीडियो समझने में ज़्यादा मज़ा आता है, तो ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। तो ऑन बीइंग इन डेट ये पार्ट सेकेंड में आएगा। Thanks for listening, God bless you.